क्रिएटिव हेल्पिंग हैं जुड़ी ही वीडियो उसको सबसे पहले देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बैल को प्रेस करें हाई फ्रेंड्स वेलकम वैक और मैं यूट्यूब चैनल आज की इस वीडियो मेरे पास सिभा हलाल की कुछ लिपिस्टिक्स हैं जिनके प्रॉस और कॉंस मैं आपको बताऊंगी और हैंट सब्सक्राइब दिखाऊंगी पिंक पॉक्स के अंदर ग्लॉसी लिपिस्टिक्स हैं यह सब भी हलाल सार्टिफाइड हैं इन लिपिस्टिक का वेट फोल ग्रैम्स है जो लोग सिर्फ हलाल प्रोडक्ट की उस करते हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा ब्रैंड है मैंनी यह सभी लिपिस्टिक्स फ्रीप कार्ट से परचेस की हैं अगर आप मेरे चैनल को सब् सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें आप मुझे ट्विटर और इंस्टागाम पर भी फॉलो कर सकते हैं ग्लासी लिपिस्टिक का नेम है प्यूर लिप्स मॉइस्चर रिच लिपिस्टिक है यह इस तरह से गोल्डन कलर के बुलेट में आती है लुक वाइस की पैकेचिंग बहुत प्रिटी है और मैट लिपिस्टिक इस तरह से ब्लाइक बुलेट में आती है यहां मेरे पास टू ग्लासी लिपिस्टिक सेंट और तू मैट सबसे पहले में आपको मैट लिपिस्टिक के स्वाचे दिखाती हूं शेट का नाम है आम 14 और सौरी नमबर है 14 और नाम है पिंक पॉप यह बहुत ही प्रेटी पिंग कलर है विद मौवी अंडर टॉन फियर स्किन टोन के लिए एक बहुर अच्छा कलर ऑप्शन है इन मैट लिपिस्टिक की स्टेंग पार फोर तू फाइव आर्स है अगर आप कुछ ऑईली खाते हैं तो आपको टच अप की जरूरत पढ़ सकती है पर अगर आप नहीं भी टच अप करते हैं तब भी हल्का कलर आपके लिप्स पर रहेगा सेकेंड शेड है एम थर्टीन पिंक रोस यह भी बहुत प्यारा बेबी पिंक कलर है कि टेक्स्चर वाइज ही बहुत ही स्मूध है मैट मतलब बिल्कुल मैट नहीं है यह सॉफ्ट क्रीमी मैट लिपिस्टिक्स हैं इस शीट का नमबर है एफोटी नीम है बैरी ब्लास्ट मरून कलर की लिपिस्टिक है टेक्स्चर वाइज यह भी बहुत स्मूध है और बहुत लाइट वेट है इन ग्लॉसी लिपिस्टिक्स की स्टेंग पार कुछ जादा अच्छी नहीं है यह सिर्फ टू आर्सी स्टे करती है और अगर आपने कुछ ओयल ही खाया है तो आपको इसको रिप्लाई करना ही पड़ेगा सेकंड शेड है यह शेड नंबर ए 65 शेड नेम रूबी टच टीप रैड कलर ब्लू अंडर टॉन यह दोनों ही क्लॉसी शेड सभी स्किन टॉन के लिए बहुत अच्छे हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें शेयर करें और अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीस असे सब्सक्राइब कर लें थैंक यू फॉर वाचिंग पाई